सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय JainNews चैनल जन जन की आवाज आपके साथ बुलंद करने के लिए तैयार, उसी Channel Mahalaxmi की ओर से बुधवार शाम को 8 बजे आपके पास सादर jaijinendra सुबह और शाम आपके नाम लेकर आते हैं कुछ खास। आज ऐसी बात लाएंगे जो आपके नीचे की पैरों की धरती सरक जाए तो हैरान मत होइएगा। अरे तीर्थ गिरनार गया तो कोई बात नहीं, अब Shikherji पर जो प्रश्न चिन्ह लगा है वह सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। पिछले 3 सालों में Channel Mahalaxmi ने 82 एपिसोडों में Shikherji की आवाज बार बार उठाई है और आज यही मिलता है कि इस बूढ़े को, इस टोपी वाले को, इसको आदमी को क्या हो गया है जो हमें Shikherji के अंदर कमेटी को बदनाम करने में लगा है। अरे नाम करने के लिए तो आपके बहुत चैनल हैं, हर जगह आपका नाम होता है, लेकिन आज हम खुलासे जब करते हैं तो सचमुच हिम्मत कहने पर हमारे भी दिल में धक धक बढ़ जाती है। आज जो सुना रहे हैं आपको सचमुच हैरान करने वाला है, यह कोई आज की बात नहीं है। अब यह दृश्य देखिए पहले आप, यह दृश्य है इस रविवार के। हमने पिछली एपिसोडों में पिछले 312 बार इस बात को कहा है कि हमारा Shikherji एक टूरिस्ट प्लेस बनकर रह गया है। तीर्थ क्षेत्र कमेटी के अध्यक्ष कहते हैं क्यों बोलते हो, हमने इसके लिए बिल्कुल प्लानिंग कर रखी है। 2 माह पहले उन्होंने कहा था मेरी तो बिल्कुल तैयारी हो गई है, ये बिल्कुल हट जाएगा। कुछ नहीं हुआ। हमने कहा कि मांसाहार शायद ऊपर तक जाता है, तलहटी में बनता है। सब कमेटियों ने एक साथ जैसे आवाज दे दी, क्यों भ्रामक बातें कहते हो, क्यों सच्चाई को बदनाम करते हो, अरे झूठ मत बोलो, प्रमाण लेके आओ, क्योंकि आज का कानून भी सबूत मांगता है। यह दृश्य आपको दिखा रहे हैं आज वह सबूत, वह प्रमाण जो इस संडे के हैं, 2 जनवरी के दिन हैं। और कहां के हैं बता दें आपको, तलहटी में madhuban थाने के सामने के हैं, केवल 10 गज की दूरी पर है। घंटों बनता रहा यह मांस और कोई कुछ नहीं कर पाया। पहले क्या कहा है इस मांस वाले से पूछा कहां से आए हैं, पश्चिम बंगाल के मिदनापुर से। एक क्षण पहले यह सुन लीजिए।
कहाँ से आए हैं आप लोग? कहाँ से आए हैं? कौन मोड़? मिदनापुर, बंगाल।
और रविवार की इन ताजा चित्रों को हमने अगले दिन यानी सोमवार को दोपहर तक सब कमेटियों के पास पहुंचा दिया। क्या कहना चाहते हैं इसके बारे में, अब तो दृश्य सबके सामने आते हैं। सचमुच कमेटियां हैरान हो गई। कल तक जो दरवाजे में पर्दे के पीछे था, यानी जिस पर झूठ का नकाब चढ़ा के आज तक बोलती थी कमेटियां, अब सच अब बगैर पर्दे के हो गया। किसी के पास कोई जवाब नहीं था। जांच करते हैं, ढूंढते हैं ऐसा कहां से हुआ, ये दृश्य कहां के, सब बता दिया। और फिर आनन फानन तय हुआ उन कमेटियों के बीच में, इस पर हम एक बड़ी बैठक करेंगे। शाम को 7 बजे parasnath अनिंदा भवन में एक बड़ी बैठक भी हुई। फैसला हुआ कल महारैली निकाली जाएगी और उसके बाद एक gyapan सौंपा जाएगा पुलिस के पास।
हकीकत बढ़ी आगे और सचमुच अगले दिन एक rally निकाली गई। कहा गया वो जो बैठक थी उसमें सबसे बड़ी बैठक कही गई, अभूतपूर्व बैठक थी जिसमें सभी कमेटियों ने भाग लिया। हमें यह कंफर्मेशन दी अनिंदा भवन के सुधीर जैन जी ने। और फिर यह प्रातः 10:30 बजे मंगलवार को एक महारैली निकाली गई। गिनती तो उसकी 200 से 250 के बीच में थी, पर वहां की कमेटी के अनुसार यह बहुत बड़ी rally थी। सोच लीजिए, जहां संतों के पीछे हजारों की भीड़ जाती है, वहां पर Shikherji गए सबसे शाश्वत तीर्थ में एक rally निकलती है 200-250 आदमी की, और कहते हैं बहुत बड़ी rally निकाल ली, बहुत बड़ी जागरूकता कर ली इतनी बड़ी बात के ऊपर। 20 पंथी से कोठी से निकलकर वह थाने तक पहुंची। दृश्य आप देख रहे हैं rally के कि कैसे यह rally पहुंची और कैसे यह आई। वहां के लोकल चैनलों में भी आया और फिर इसका rally थाने पर खत्म हुई और थाने में फिर थाना प्रभारी को एक gyapan सौंपा गया।
बंद करो, बंद करो। भगवान mahavir का क्या संदेश? जिया और जीने दो। भगवान mahavir का क्या संदेश? जिया और जीने दो।
इस बारे में सुन लेते हैं पहले अनिंद्रा भवन के सुधीर जैन जी से, जिन्होंने हमें यह बताया।
बिल्कुल अच्छे खासे rally 20 पंथी कोठी से rally निकालते हुए हम निकले थे।
नहीं, कहाँ से? 20 पंथी से?
और 20 पंथी कोठी से निकाले थे।
हाँ।
और 20 पंथी कोठी से शुरुआत की थी और थाना में जाकर के जो बड़े बाबू हैं उनको gyapan दे दिया। और बताइए।
इसमें कुछ उपलब्धि क्या होगी इसमें, मतलब rally निकाले?
उन्होंने बोला है कि हम आपके साथ हैं, प्रशासन की जानकारी में कोई चीज आएगी तो प्रशासन इसको तुरंत कार्रवाई करेगा और आपसे भी विनती है कि आप लोगों की जानकारी में भी कोई चीज ऐसी आती है तो हमको सूचना दें, हम तुरंत कार्रवाई करेंगे।
हाँ। भाई जैसे अभी आई हमारे सामने 2 दिन पहले की, तो उसने क्या कार्रवाई की? कोई तो बनाया, 1 घंटे चले जाएंगे तो पुलिस वो आएंगे कार्रवाई करेगा,
हाँ, उन्होंने तुरंत हटा करके उसको हटा दिया, हटवा दिया तुरंत वहां से, तुरंत।
हटा दिया।
हाँ, तुरंत प्रशासन ने कार्रवाई की थी ये बात।
लेकिन इस पर दंडनीय प्रावधान है इसके अंदर दंड देने का, तो उसका क्या करा, कुछ करा उन्होंने?
नहीं, अभी कुछ भी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं किया, क्योंकि देखिए ये बिहार के समय से प्रतिबंधित है, पर बिहार से अलग होने के बाद जहाँ तक मेरे को जानकारी मिली है, झारखंड के लेवल से अभी ये प्रतिबंधित, तो एक बार सोच रहे हैं बैठ करके, एक बार सोच रहे हैं कि डीसी से इसको प्रतिबंधित करवाएं इस क्षेत्र को।
हाँ। हाँ।
हाँ, उन्होंने यहाँ के स्थानीय स्तर से तो प्रशासन ने बोल दिया है क्योंकि आप बोर्ड वगैरह लगाएं, पर बोर्ड क्या है कि यहाँ के स्थानीय लोग ही उखाड़ फेंकते हैं। हमने तो सब जगह लगवाए थे, पहले लगे हैं, और पर वो 10 दिन 15 दिन में उखड़ जाते हैं।
अच्छा, हमने लाखी बार कब लगाए हैं?
हाँ, इसको भी सब मिली भगत है, ये और कुछ नहीं है।
आखिरी बार कब लगाए थे हमने बोर्ड ये?
लोगों ने बताया कि लगे हैं पहले,
नहीं अंदाजा कब, 5 साल, 10 साल, 15 साल पहले कब लगाए थे हमने?
नहीं 2-4 साल पहले, 2-4 साल पहले, हाँ 2-4 साल पहले ही लगे हैं।
4 साल पहले लगाए, 2-4 साल पहले।
और वहीं के आदमी बोले देखो क्या, तो वहीं के आदमी बोल रहे थे क्या देखो आपने लगवाए थे, कितने दिन रहे, सब उखड़ के फेंक गए। हाँ बस मतलब क्या।
इससे स्पष्ट होता है कि मतलब मांसाहार वहाँ बनता रहा है, बनता रहता है अभी तक। बहुत बड़ी उपलब्धि वहां की कमेटियों की, 3 है ना, अच्छी बात। और बहुत बड़ी उपलब्धि थाना की, जो कहते हैं आप हमें बताना, प्रशासन कार्यवाही करेगा। पर यह उनके लिए है जो केवल अच्छा ही अच्छा सुनना चाहते हैं। हकीकत में बहुत कुछ उल्टा है। अरे ये मांस आज नहीं बना, दसियों सालों से बनता आ रहा है। कभी बस के पीछे बनता है, कभी कहता है थाना कहता है हमें आप सूचना देना, हम जाके कार्रवाई करेंगे। अरे शर्म आती है ऐसी बात कहने वाले पर। और ये थान जो मांस बन रहा था उनके सिर थाने के सामने बन रहा था, घंटों बनता रहा। कमेटियां कहती है हमें पता चले, हमें पता नहीं है। अरे हर शुक्रवार को सूत्र बताते हैं वह हाट लगती है कुंद कुंद कहान के सामने, और वहां पर सब्जियों के साथ इस तरह मांसाहार बिकता है, हर शुक्र को बिकता है। और आप कहते हैं वहां कुछ होता ही नहीं है। हकीकत में पूरे समाज को आज नहीं मालूम कि Shikherji की हालत कितनी खस्ता कर दी है पिछले 30-40 सालों के अंदर। 10,000 jain नहीं जा पाते कि 50,000 1 लाख वहां अजैन जाते हैं। अभी 14 और 15 को देख लीजिएगा, एक jain ऊपर नहीं चढ़ पाएगा और वहां पर 2 लाख से ऊपर अजैन चढ़ जाएगा, जूते लेकर रौंदता हुआ चला जाएगा। और हम कुछ ये कहते हैं, आज मांस के बारे में यह कहा जाता है कि हम कार्रवाई करेंगे। अब ये एक बोर्ड देख लीजिए, ये बोर्ड दिख रहा है आपको, यह हमारी हकीकत इस बोर्ड की, जैसे इस बोर्ड की हालत है ना, ऐसी ही हमारी हो जाती है। 4 बोर्ड लगा देते हैं कि यहां पर मांसाहार, मछली आदि दंडनीय अपराध है, पवित्र क्षेत्र घोषित है। अरे क्या पवित्र क्षेत्र घोषित है, यहां पर हम कुछ कर नहीं पाते हैं। इस बोर्ड को तक हम एक साफ नहीं लगा पाते इस तरीके। अरे कई बोर्ड लगे थे कई साल पहले, सब उखड़ गए या सब इस तरह के जंग लाकर ऐसे रखे हैं। क्या है ये दंड? अरे जब पकड़ा गया वहां पर तब दंड नहीं मिला, अब दंड देना ही नहीं चाहते। कमेटियां कुछ कर कहते हैं, हम लोग को डर लगता है जो यहां आता है। अगर डर के ही रहोगे, डरपोक के रहेंगे तो गिरनार तो क्या, सिद्ध क्षेत्र क्या। अरे कल से हमें सिद्ध क्षेत्र मत कहना कि कोई हमारा सिद्ध क्षेत्र भी था, सब निकल जाएंगे हाथ से, क्योंकि हम Shikherji नहीं बचा पा रहे। हमारा शाश्वत अनादि निधन तीर्थ है। अगर इस तरह की कमेटियां काम करती रही ना, जब तक हमारे अंदर अपने को न्यौछावर करने की ताकत नहीं होगी, हम अपने क्षेत्र को नहीं बचा पाएंगे। कहते हैं बहुत ज्यादा लोग हैं हम यहाँ पर, हम जरा से हैं। अरे वो तो बिल्कुल सही है, 130 करोड़ के आगे केवल 44 लाख है हम। अरे एक फिल्म आ रही है, 21 सिखों ने के अंदर हजारों अफगानियों को उन्होंने कैसे रोक दिया था, मात्र 21 सिखों ने रोका था। और हमारे jain में कहते हैं बहुत बहादुर है, लेकिन कुछ कर नहीं पाते हैं।
अगर इसी तरीके से क्षेत्र नहीं बचा पाए, अरे गली मोहल्ले में भी आप एक हो या 10 हो 100 हो, आपसे अजय यहाँ पर हजारों में है, उन्हें कैसे बचाओगे? हम तो साफ कहते हैं, आज ये कहना पड़ रहा है, अपने बड़े बड़े मंदिर को बनाने वाले आज कुछ नहीं कर पाएंगे अगर अपना शाश्वत निधन तीर्थ हम नहीं बचा पाएंगे। अरे अगली आने वाली वंश ना, हमारी पीढ़ी आएगी ना, वह हमारी इस कहानी को इसी तरह सुनेगी जो हम आज वर्तमान में गिरनार के बारे में सोचते हैं। बुरा मत मानिएगा, हकीकत है। यह मांस यहां पर हर समय बनता है, हर रोज बनता है। अब तो हकीकत यह तक आ गई है। क्यों बढ़ गया, क्यों ऐसा काम हो गया, धीरे धीरे। अरे पहले हम जब खुदाई होती है तभी नहीं रोकते, जब फुंसी होती है ना शरीर के अंदर, जब अंदर होती है उसे तभी नहीं दवाई खत्म करते, जब वो नासूर बन जाती है कैंसर का, तब हम कहते हैं हाय हाय हाय, डॉक्टर हमें बचाने कोई नहीं आए। जागना होगा समाज को अगर कुछ करना है, क्योंकि वक्त अब नहीं बचा है। अगर लड़ना है तो इसमें हमारे संतों को, विद्वानों को, श्रेष्ठ वर्गों को, सबको मिलकर एक आना होगा। नहीं तो घर घर में मंदिर बनाते रहना, इनका साथ वह भी कब मिट जाएंगे पता नहीं चलेगा। अरे करोड़ों रुपए लगाए थे, अरे अपने तीर्थों को नहीं बचा पाओगे। बहुत बुरा लगता है जब हम कहते हैं ऐसा। हम मानते हैं हमारी बात बहुत कड़वी है, लेकिन कहते हैं कड़वी दवा ही अंदर जाके असर कर पाती है। नहीं तो चापलूसी के लिए और मीठी चाशनी के लिए आपके पास बहुत सारा मीडिया है जहां पर हम पैसे भी देते हैं और अपनी प्रशंसा वाहवाही अपने मंच मान हम खुद करने को तैयार हो जाते हैं। विश्वास कीजिएगा, आज अगर Channel Mahalaxmi बोलता है तो किसी जज्बे के कारण बोलता है। सिर्फ लक्ष्य यही है कि हम अपने तीर्थों को, विरासतों को बचा रखें। नहीं तो सिद्ध क्षेत्र आज इतिहास में है कि अनादि निधन हमारा Shikherji हमारा है, हमारा है। आने वाले वक्त में क्या होगा, Shikherji जैनों का है और यहाँ पर एक और संप्रदाय का मंदिर भी है। फिर 5 साल बाद क्या होगा कि यहाँ पर यह उस संप्रदाय का है और यहाँ पर एक जैनों का भी है। और चौथी बार यह होगा कि यह तो केवल उसी संप्रदाय का है, jain यहाँ के जबरन कब्जा करते हैं। हकीकत यही हो जाएगी अगर हम आज भी नहीं चेते। क्षमा करेंगे जिनको बुरा लगा होगा, पर जिनमें वजन है, वीरता का दम है, वह जरूर आगे आए, अपने तीर्थ को बचाने में संगठित हो। सादर jaijinendra.